बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से रबी फसलों को नुकसान होने की आशंका। हैरानी की बात है कि केंद्रीय कृषि मंत्रालय द्वारा गेहूं के रिकॉर्ड उत्पादन का अनुमान लगाए जाने के बावजूद खाद्य मंत्रालय ने इस साल महज 300 से 320 लाख टन की खरीद का लक्ष्य तय किया है। इस बीच फरवरी के अंत और मार्च के शुरू में तेज हवा के साथ बेमौसम बारिश होने तथा कहीं कहीं ओले गिरने से रबीकालीन फसलों और खासकर गेहूं, सरसों और चना की फसल को नुकसान होने की आशंका है। इन फसलों की कटाई तैयारी में देरी हो सकती है और साथ ही उपज दर के साथ क्वालिटी प्रभावित हो सकती है। मिली जानकारी के मुताबिक प्राकृतिक आपदाओं के कारण पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे प्रांतों में गेहूं की फसल पर असर पड़ा है और राजस्व विभाग द्वारा क्षति का आकलन किया जा रहा है। मालूम हुआ है कि एक मार्च को मौसम विभाग ने पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के कारण पश्चिमी हिमालय क्षेत्र तथा पश्चिमोत्तर भारत के मैदानी भाग में तीन से चार मार्च तक भारी वर्षा और बर्फबारी होने की संभावना व्यक्त की थी। उधर केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अपने दूसरे अग्रिम अनुमान में 2023-24 के रबी सीजन में 1120 लाख टन गेहूं के रिकॉर्ड उत्पादन की संभावना व्यक्त की है और यह 2022-23 सीजन के उत्पादन 1105 लाख टन से करीब एक दशमलव तीन फीसद ज्यादा है। वहीं जानकारों का कहना है कि यदि फसल को ज्यादा नुकसान हुआ है तो गेहूं के उत्पादन अनुमान में कटौती हो सकती है। इसी तरह अन्य फसलों का उत्पादन अनुमान भी घटाया जा सकता है। वहीं जानकारों का कहना है कि तेज हवा और ओलावृष्टि से गेहूं की फसल जमीन पर गिरने की सूचनाएं मिल रही हैं, लेकिन कुल उत्पादन पर उसका कोई खास असर नहीं पड़ा है। अब मौसम धीरे धीरे गर्म होने लगा है। Bureau report, market times TV.